हाँ है है हेलो प्यारे बच्चों हाव आर यू आई होप आप सभी अच्छे होंगे और चलिए बिना देर की शुरू करते हैं अबरा आज का टोपिक और आज का टोपिक है हमारा फेक्ट्र ओनिच रिजिस्टेंस डिपैंड हमने लास्ट ताइम क्या स्टेडि किया था कि रि करती है करेंट का अपोज ठीक है आज का हमारा टोपिक है शेक्टर ओन विच रोजिस्टेंस डिपेंड्स वो फेक्टर डिस्कूस करने वाले हैं जिन पर रोजिस्टेंस डिपेंड करती है ठीक है तो फेक्टर क्या है R directly proportional to L L क्या है length of conductor Length of conductor Directly proportional का मतलब क्या है अगर हमने यग conductor का length increased किया तो resistance क्या होगा increase और हमने क्या किया length को decrease किया तो resistance क्या होगा EVERY करें हैं सेकंड क्या है आर इंवर्सली प्रिपोर्शनल टू एरिया ओफ क्रोसेक्शन यह क्या है एरिया ओफ क्रोसेक्शन आए ओफ कंडुक्टर लिख सकते हो यह हमारे पास एक कंडुक्टर है जिसका लैंथ यह बाला जो एरिया है ये इसको हम क्या बोलते हैं प्रोसेक्शन एक्यार जैर्ट of cross section A, जो equal किसके है, pi r square, हमने इस wire का, इस material का, conductor का radius कितना consider किया है, r, तो इसका area कितना हो जाएगा, pi r square, थर्ड क्या है, nature of material, थर्ड क्या है, nature of material row, means specific resistance, मतलब क्या है इसका, कि जो हमने conductor यूज किया है, वो iron है, copper है, silver है, किस type का, उसका nature है, तो थर्ड क्या है, nature of material, next, fourth क्या है, temperature of conductor, या फिल temperature of हम लिख सकते है, material material, next, क्या है, temperature of conductor, तो ये चार फेक्टर है, जिन पर एक wire का resistance depend करता है, ठीक है, directly proportional में क्या होगा, length को increase किया, तो resistance क्या होगा, increase, decrease क्या होगा, decrease होगा, inversely proportional, one upon लिखना है आपने इसको, symbol same रहेगा उसी के जैसा, लेकिन one upon लिखा, तो मतलब क्या है इसका, inversely proportional, और इसका मतलब क्या है कि अगर हमने area को increase किया, तो resistance क्या होगा, decrease होगा, और हमने area को decrease किया, तो resistance क्या होगा, increase होगा, इन चार फेक्टर पर resistance depend करती है, ठीक है, next हम बात करने वाले है, grouping of resistance, grouping of resistance, दो तरीके से हम resistance की grouping कर सकते है, first is series, resistance in series, और दूसरा grouping क्या possible है इसका, वो है parallel, दो तरीके से हम resistance की grouping कर सकते हैं, first क्या है series और दूसरा क्या है, parallel है, तो इसको लिखने वाले हैं रिजिस्टेंस इन सीरीज और नेक्स क्या बन जोएगा रिजिस्टेंस इन पेर्लान सीरीज इसे किया है वन आफटर वन एक मैं अरेंज कर दिए इन इन इस वे हैं को कि एक पीछे होगा है यह first है इसे की पीछे कोन हो गए second फिर कोन हो गए third fourth in this way one after one अगर resistance को हमा रेंज कर देते हैं तो क्या बोलते हैं उसको series बोलते हैं और पैडलर में क्या होगा जैसे यह first register है यह वाला क्या है second register है और यह third register है इन सभी का एक end एक point पे आ जाए मानली जी point A पे आ गया और सभी का दूसरा end कहां चला जाए इस दूसरे point पे चला जाए मानली बीप ए ठीक है तो क्या बन जाता है वो parallel यह हम यह बोल सकते हैं कि सभी का एक end कहां आ गया है positive terminal of cell of battery और दूसरा कहां आ गया सभी का वो आ गया है तो इसको हम क्या बोलेंगे पैरलल बोलेंगे इसको हम कि स्रीज वाले केस में कैसे कनक्ट है यह वन आफ्टर वन है इन दिस वे अभी हमने सब्सक्राइब करेंगे तो करेंगे तो करेंगे तो कहां से बहार आएगा बैटरी के पॉजितिव से स्पोज यहां से आई करेंट फ्लो कर रहा है तो यह आई करेंट का फ्लो करेंगा तीनों रजिस्टर में सेम वैल्यू ऑफ करने वाली है ठीक है लेकिन जब यहां से की को करेंगे तो उस केस में क्या होगा करेंट यहां से आई जाएगा लेकिन यहां इस पॉइंट में जाके करेंट स्प्लिट डिवाइड हो जाएगा यहां मान लीजी आई वन हो गया यहां हो गया आई टू और यहां कितना हो गया है आई थी तो सिरीज में क्या है करेंट स्अव रहने वाला है ठीक है कि आई है मतलब जो क्रेंट है प्रमुप है क्रेंट के वेल्ट या रहेगा से क्रेंट क्या रहेगा सेम और हम बोल डेंड इस यह पोटेंचल डिफरेंस हम बोल सकते हैं यह सब्षी रेजिस्टर के अंदर यह रहेगी different रहेगी यह different रहेगी इसका reverse यहां होगा यहां हम देख पारे कि क्या सभी के अंदर जो current है वो क्या हो गया है divide हो गया है यहां से I1, I2, I3 ठीक है? resistance अभी का different है तो यहां reverse होगा यहां जो voltage है इस वाली case में मतलब parallel में voltage potential difference सभी रिजिस्टर के अंदर से रहेगी और जो current है वो क्या रहेगा different रहेगा तो definition यहां से बना सकते हैं कि अगर जो flow of current है वो से रहे और potential difference क्या रहे है different रहे तो हम क्या बोलेंगो उसको series बोलेंगे तो definition बनाएंगे हैं से the resistance are said to be connected in series connected in series such that there is same value of current same value of current and voltage यह भी पोटेशल दिए पोटेशल दिए अगरोज़ अक्रोज इच रिजिस्टर इस डिफरेंट वो क्या हो जाए different हो जाए तो क्या बोलेंगे उसको हम series बोलेंगे ठीक है अब ऐसे हम लिख सकते हैं इसे ही हम यहाँ definition लिख सकते हैं parallel के लिए क्या लिखने है definition parallel के लिए बोलेंगेMatt बोलेंगेैंगे जच सकते हैं च performer बोलेंगे और दिफ़ेश्वיים ऑर सकते हैं दैन आईगें there is same value of voltage, potential difference, and different value of flow of current. इच रिजिस्टर जैसा डिएक्राम में हमने बताया है वैसा है डिफिनिशन हमने आप लिए है ठीक है अभी हम क्या करने वाले हैं यहां हमने देखा कि वोल्ट एक सप्लाई है तो वोल्ट इस डिवाइड हो गया है इसमें वोल्टेज कितना हो गया है वी वन, नक्स के अक्रोस वोल्टेज हो गया है वी टू और नक्स के अक्रोस वोल्टेज कितना हो गया है वी थ्री ठीक है इस केस में सभी की सभी क्या है बैटरी से डर्टली करेक्ट हैं तो वोल्टेज क्या रहेगी सभी में सेम रहने वा हुआ है वोल्टेज डिवाइड हुआ है थ्री पार्स में V1 V2 V3 और इस वाले केस में करन्ट डिवाइड हुआ है I1 I2 I3 तो ध्यान रखना है हमें करना क्या है जो डिवाइड हुआ है उसी को हमने करना है तो चलिए स्रीज को इक बार फिर से देख लेते हैं अभी वोल्टेज डिवाइड हुआ था V किस किसमें डिवाइड हुआ था V1 प्लस V2 प्लस क्या हुआ था V3 अभी हमने V1 V2 V3 क्या हुआ कर लेना है क्या है causing. क्या है वुट्रे ते इंक बार आपने में लिख लेना है है चार लगाए हैं तो चाहरो लिखना फैले में कितना है V1, दूसरे में V2 है, तीसरे में कितना है V3 है, रजिस्टेंस के values क्या है, R1, R2 and R3 है, I सभी में सेम है, क्योंकि श्रीज में लगा रखे हैं ना, तो सभी में current क्या जाएगा, सेम जाएगा, तो values यहां apply कर देते हैं, तो V equal किसके हो गया, I R1 plus I R2 plus I R3, और यहां से हमने I क्या ले लिया है common, तो अंदर जो value बच गए है, वो बच गए है R1 plus R2 plus R3, अभी हम क्या करने वाले हैं, माल लीजे, यह जो तीन resistance हमने लगाया है, इन तीनों को हटा के हमने एक single resistance लगा लिया है, मतलब जो कामों तीन resistance कर रहे थे, वो यह कामिया अकेला करेगा, और इसका resistance हमने consider कर लिया है, R S, S4 series, जो की को close करेंगे तो current उतना जा रहा है, ठीके, तो V कितना होगा, V is equal to I R, लेकिन resistance कितना है, R S है, बाकी value सेम हो गया है, तो यहाँ I S I cancel हो गया है, तो resistance in series total कितना अगया है, R 1 plus R 2 plus R 3, अगर एक resistance और होता तो R 4, एक और होता तो प्लस में R 5, चलिए ऐसे हम calculate करते हैं किसको, पैडल वाले case में क्या देखा था, कि divide कौन हुआ है, यहाँ divide हुआ है current, है na, current divide हुआ है, I 1, I 2, I 3 में, ठीक है, I 1, I 2, I 3, तो यहाँ सन्क्या करेंगे, I को calculate करेंगे, जो divide हुआ है, उसे को हमने find कर लेना है, तो I कितना हुआ है, I 3 parts में divide हुआ है, I 1 plus I 2 plus I 3, ठीक है, according to POMS law, I का value क्या बनेगा, यह value बनेगा V by R, इसको भी 3 times लिखना है, जैसे पहले लिखा था, V by R, once again क्या लिखना है, V by R लिखना है आपने, पहले वाले में कितना current है, I 1, resistance कितना है, R 1, दूसरे वाले में current कितना है, I 2, resistance कितना है, R 2, तीसरे वाले में current कितना है, I 3, resistance कितना है, R 3, यह value जहाँ apply कर जाते हैं, तो हमारे पास I कितना आएगा V by R1 plus V by R2 plus V by R3. V हमने सभी से क्या ले लिया है common हम देख पाने हैं कि सभी में V क्या आ गया है common आ गया है तो वी common लेते हैं तो क्या बनेगा ये 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 ठीक है अब जैसे यहां किया था कि तो यहां से आएक क्या बनेगा वह सेंगल रेटरी है वी तो यह बन जाएगा वी अपोन और पी is equal to V common हो गया है 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 तो वी से वी क्या हो गया है cancel हो गया है तो net resistance in parallel आ गया है 1 by Rp is equal to 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 okay this is the total resistance ठीक है चलिए एक example से बात करते हैं पहले माल लीजिए इस सारे को आप आप जाहें तो एक साथ screenshot भी कर सकते हैं in this way पहले आप डियाग्रम देख सकते हैं कि ओके और और अब चाहिए इसको screenshot कर सकते हैं और इसके बाद कि वांस अगें और यू कैन स्क्रीन सोट इट और यह हमारे पास लास्त आ गया है ठीक है चलिए डिस्कस करते हैं कि मान लीजिए अगर हम 3 रेजिस्टर लगा दें अगर हम क्या करें यह मान लीजिए 10 ohm है यह 15 ohm है और यह कितना है 30 ohm है इनको अगर हम लगा दें सिरिज में एक बैटरी के साथ तो नेट रेजिस्टेंस कितना होगा और कितना फ्लॉफ करेंट आएगा यह हमने यहां से कैल्प्रेट करना है ठीक है और मान लीजिए जो बैटरी है जो सेल है वह कितने का है वह 110 वोल्ट का है और सेम अरेजिबेंट हम कर दें पैरलल माले केस में अगर इनी रेजिस्टेंस को हम कहां लगाए इनी रेजिस्टेंस को हम लगा दें पैरलल में है इन बड़ेट केस हमारे पास बैंटरी कितना करण्ट यहीं है सेम 110 वोल्ट तो इस तो हमें करना अंगे किना मिलेगा हमको बैटरी सब्देश को क्या करें अब तीनों किसमें स्वेजिवें है तो ने रजिस्टेंस कितना हो या एक उनका वह हमने consider कर लिया है R1, R2, R3 तो फर्मूला जैसे कि हम जानते हैं क्या था फर्मूला R1 प्लस R2 प्लस R3 तो RS कितना हो गया है 10 प्लस 15 प्लस 30 तो ये हमारे पास कितना हो गया है ये हो गया है 55 Ohm ओके और अगर हम बात करें parallel की तो इस case में resistance कितना होगा तो resistance की बात करने पहले तो 1 upon Rp क्या फर्मूला था? 1 by R1 प्लस 1 by R2 प्लस 1 by R3 same resistance हमने यहाँ यूज किये है तो कितना बढ़ेगा 1 by R1 1 by 10 1 by R2 और 1 by R3 हैं टो यहां सब देख पारे कि it now the most is yuz um यसcation की तन हो गया है ठांप तो कितना है 30 तो ठोटी टू प्लस कितना हो गया है व म् यह कैसे आएगा 30 को से 베ंट है 10 से 3 आएगा उस 3 को यहां मुल्टिप्लाइब करना है ठीक है तो यह हो गया है तो यह हो गया है तो वह आगया है तो आगया है तो नहीं लगाया तो हम देख पा सब्सक्राइब करेंगे और अगर हम क्या करते हैं लगाते हैं पैरलल में हम यहां देख पानेगी लोवेस कितना है को इस कोई, टेख प्रगाया है कि अगर हम architects को सब्सक्राइब को ओस्टी तो आए किसके को मिया है वी engine कितना होगा तो Testing 110 वोल्ट और इस्टेंस कितना आगया है डवल फाइफ तो कट होके यहां सब देख पार है कि टू एम्पीर करेंट हमको यहां से मिलने वाला है ठीक है और मिसला यही था कि जितना रिस्टेंस हाई होगा उतना करेंट क्या होगा कम होगा इस वाले केस में इस वाले केस में हमको करेंट मिलेगा वी अपोन आपी तो वी कितना है 110 है और नेत रिस्टेंस कितना यह वाई तो इसको सिंप्लिफाइग का सकते हैं 5 meters 10-252-10 तो करेंट हमको यहां कितना मिल गया है 22 Ampere मिल गया है ठीक है तो यहां समझ गया है कि अगर हमने रेजिस्टर को अरेंज किया पैडल में हमने उनको अरेंज किया तो नेट रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा डिग्रीज और अगर हमने उनको अरेंज किया किसमे अरेंज किया सीरीज में अरेंज किया तो रेजिस्ट अगर हम बात करें तो कौन से वाला हमारे लिए बैटर होगा ये पैडल बैटर होगा तो सीरीज में हम देख पा रहे थे कि हमारे लिए जो करेंट का जो पाथ है वो सिंगल पाथ है अगर कोई बी एक कमपोनेंट बढ़न हो जाता है तो बाकी कमपोनेंट्स भी काम नहीं कर पाएंगे सभी को सेम करेंट मिले रहा चाहिए किसी की रिक्वार्मेंट कम हो चाहिए इसी की ज्यादा हो ठीक है और voltage divide हो जाएगा लेकिन parallel वाले case में क्या है सभी को जो current है वो as per requirement मिलेगा क्योंकि सभी में current क्या हो रहा था divide हो रहा था ठीक है और voltage हमें क्या मिलेगा same मिलेगा और किसी को भी हम as per requirement operate कर सकते हैं जिसको चाहें उसका circuit close कर सकते हैं जिसका चाहे उसका सरकेट हम ओपन कर सकते हैं तो हमारे जो बेटर होगा गुट बेटर कौन साथ होगा हमारे लिए पैरलल कॉम्बिनेशन ओफ रजिस्टर वो हमारी क्या होगा बेटर हो ठीक है क्योंकि जितने भी हमारे इलेक्टिक एपलाइसे हैं के सबीधिभाटों हो जो साथ करें ठीक है लेकिन सभी सभी साथ चलेंगे जैसँ सभी क्या हो जाएंगे बंध हो जाएंगे तो बैकर कॉन सा होगा पैडलेल जो अरेंजिमेंट है resistances का वो हमारे लिए क्या होगा better होगा अभी हम बात करते हैं heating effect of current अभी हम बात करते हैं Joule heating effect of current Joule heating effect of current चा मतलब है इसका I suppose यह वायर है और इस वायर में से क्या flow हो रहा है current flow हो रहा है तो इस वायर के अंदर क्या आती है heat आती है जिसको हम क्या बोलते है heating effect of current Joule heating effect of current ओके when current is passes through a wire passes through a wire the wire gets heated क्या हो जाती है heat हो जाती है that's heated and this is called heating effect of current heating effect of current कहा यूज करते है हो जैसे electric bulb electric bulb बल्ब क्या हो जाता है heat हो जाता है okay electric heater heater देखा हो आपने कि कैसे जो फिलामेंट है उसका वो क्या हो जाता है red hot हो जाता है electric iron press क्या होगा आपने electric iron geezer यह हमने देखिया होंगे यह सब किसे काम कर रहे होते है heating effect of current से काम कर रहे होते है मतलब क्या है इसका यह वायर में से क्या पास होगा current पास होगा तो वायर क्या हो जाएगा hot हो जाएगा heat हो जाएगा ठीक इसको क्या बहुते है heating effect of register heating effect of current बहुते हैं क्या किस तरीके से यह डिया करता है तो स्पाउज यह हमारे पास एक रोस्तर है और इसको हमने एक डिश्टर करता है तो तो अगर जिस्टंस का इस रजिस्टर का रोस्तिन कितना है आ रहे है और जब यहां से की को क्लोज करते हैं को स्पोज यहां से आई कर्सक्राइब करता है और कितने टाइम के लिए फ्लो करता है तो इसमें जो ही टाइगा ना ही वह डीपेंड करती है फास्ट स्केर अफ करन्ट ओके शेकंड डार्क्लिव पोस्टनल तू रिस्संस अंड डार्क्लिव पोस्टनल तू टाइम आई यहां पिका है फ्लो फ करेंट आई क्या है कि उस कंपोनेंट में से कितना क्रेंट पास होता है आर क्या है रिश्टेंस ओफ डेट कंपोनेंट टी क्या है टाइम फोर मीच करेंट इस फ्लों में कितने टाइम के लिए करेंट फ्लों हो रहा है तो तीनों पर एक्वेशन को तो हमारे पास क्या आएगा है एक डारेक्टली प्रेपोर्शनल टू आइस के राटी और यहां कॉंस्टेंट के वेली हो गया वन एच हम लिखेंगे आइस के राटे इतना हीट एक कंड़क्टर में आने वाला है ठीक है अब इसको थोड़ा सा मोडिफाइग करते हैं कैसे मोडिफाइग करें देखिए अभी हमने यहां से क्या लिखा हुआ है एच इज इकुल टू आइस केर आर टे इसको हमने क्या कर लेना है इसको आर से मल्टिप्लाइग कर लेना है और आर से हमने डिवाइड कर लेना है एंड हम जानतें कि वी इकुल टू क्या है आई आर ओमसला ही तो आई स्केर आर स्के स्क्राइब आपके एक और फर्मुला आगया है किसके लिए फीट के लिए ठीक है एक और फुर्मुला अभी हम यह डिसकुस करने वाले हैं क्या है वह अच्स के पर था आई स्केर ₹ब इसको लिख लिए ऐसे आई स्केर ₹ई के अटि इन देस वे आई का स्केर था तो आई इंटू आए कर देंगे ऑप से क्या कर देंगे हम आईयर को से से रवनेंगें फीन टों कितना आगया है वी आईटी आ पर्फिकली हम इन दो फर्मुलों को यूज करेंगा जब भी हमें हीट्वाइड करना होगा स्वाले केस में तो इस फ्रिट्वाइड करेंगे सेरिज में ग्रयंट क्या रएका सेंगा इदा चारर कि जब भी हमें हीट करना होगा नले केस से तो यह वह इंसी में वह यूज करेंगे क्यों कि कोंस्टन है घ कि अगे चलते ह Recent इसे वे इसके आप अहांटी है एनर्जी क्यों लेते हैं क्योंकि हमने दिन में कभी न कभी हमें क्या करना होता है कोई न कोई टास्क करना होता है हमें कोई वर्क करना होता है इसलिए हम क्या ले रहे होता है एनर्जी ठीक क्या करने के लिए वर्क करने के लिए What is energy? Energy क्या होती ही? The capacity of doing work. The capacity of doing work. This is called energy. इसको हम क्या बहुते हैं? Energy बहुते हैं. The capacity of doing work. Called energy. और इसका जो ऐसा उनित है. वह है जून. इस इसा उनित. और अगर बात करें. CGS. आलड़ी यहां पर ऐसा है लिख दिया है. और इसका जो CGS है वो है. और एंड वन जूल इक्वल किसके होता है? तैं डिस्ट पावर सेवन अर्ग. Energy कितना आएगा? जितना हीट आया था. कैसे calculate करें इसको? उसी तरीके से calculate कर सकते हैं. कि यह register है. इसका resistance कितना है? इसको connect किया हमने वी वोल्ट के साथ. और एक की हमने लगाया. जैसे हमने की क्लोज किया तो स्पोज यहां से कितना current flow कर रहा है? आई current flow कर रहा है. तो कितना work done हुआ? तो work done का formula हम लिखते हैं. वी इंटू क्यों? ठीके? तो work क्या होगा? अकोर्डिंग टू ओमसला. वी कितना हो गया है? आई यार. एंड हमने पढ़ा था ओमसला. क्या है यह? वी इस उक्वल टू आई यार. एंड करंट क्या था? करंट. आई इस उक्वल टू क्यों बाए टी. तो क्यों कितना हो गया है? आई टी. ओकी? पहले यह step निख तो यह हो गया है आई यार. और यहां से क्यों कितना हो गया है? आई टी. आई इंटू टी. तो वर्क हमारे पास कितना आगया है? यह आगया है. आई स्केर आटी. कितना आगया है? आई स्केर आटी आगया है. यह वर्क किसकी फोर्म में आगया है? यह फॉर्क यह जो वर् को्ए टर्फकिए फिरह आग्या है इसके संग fresh आप इसको जैसे लास्ट में यहां किया था त्यूंज को मौतिफाइज और आप सकते है MEL को जैसा अभी लिखा था हमने यह लिख देते हैं, e is equal to क्या लिखा था? i2rd, एक और तरीका क्या था? v2rd, और एक और क्या था? v2rd, जिस तरीक के से हम ने हीट खो किया है, बिलकुल उसी तरीक के से हम energy को भी ऐसे लिख सकते हैं, ओके? चलिए, अब नेक्स्ट एक important ट्रह बात करते हैं, power, एक्ट्रिक पा पावर क्या होती है रेट ओफ डूइंग वर्क क्या होती है रेट ओफ डूइंग वर्क यह हम बोल सकते हैं एनर्जी या फिर हीट बोल सकते हैं ऐख कोटी डूइंग वर्क या फिर सकते हैं इस यह में वर्क हमारे पास कितना तो अब ओब कम अई पास है था ऐडा सकतोा है तो TCT क्या हो गया है? Cancel. तो power हमारे पास कितना आ गया है? I square R आ गया है. फिर सम क्या कर सकते हैं? और P is equal to I square R चल रहा है. तो इसको फिर से जैसे पहले क्या था? R से multiply करेंगे, R से divide. R से multiply क्या? R सम में क्या क्या? divide क्या? and हम जानते हैं कि V is equal to क्या है? I R. तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं V square upon R. V is equal to I R है. तो I square R सकर क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा V square. ठीक है? तो P कितना बनेगा? V square Y R. और एक और तरीका है इसको लिखने का. क्या है वो? P is equal to क्या है? I square R है. तो इसको I R into हम I लिख सकते हैं. तो I R को क्या लिखेंगे V, तो P क्या बन गया है? P is equal to VI. तो तीन formula हमारे पास यहां भी power के लिए आ गया है. लेकिन फिर से हम को use कैसे करेंगे? वैसे तीनों useful है. लेकिन इन दो को हम ज़्यादा use करते हैं. सीरीज में हमें power calculate करना है. तो यह वाला formula use करेंगे. क्योंकि current सीरीज में क्या रहेगा? सेम रहेगा. parallel में अगर में power का ratio calculate करना है, तो यह वाला formula use करेंगे. क्योंकि जो parallel है उसमें voltage क्या रहेगी? सेम रहेगी. ठीक है? अभी unit की बात और करते हैं. unit of power unit of power तो power equal किसके है यह है work upon time तो work के लिए जो unit हो गया है joule और time के लिए क्या हो गया है second तो power के लिए क्या हो गया है watt क्या हो गया है watt ओके और अगर मैं define करना हूँ वन वाट को वन वाट is equal to one joule upon one second ठीक है अब इसी में बात करते हैं कि वन किलो वाट किलो मीन्स किलो मीन्स थाउजेंड वन थाउजेंड तो 10 रस्ट पावर 3 वाट इसमें ट्रम आएगा वन मेगा वाट मेगा मीन्स मिलियन मेंस थैन लैक थैन रस्ट पावर 6 वाट और एक इंपोर्टेंट रम आता है वन एच पी होर्स पावर ओके क्या आता है होस्पावर तो वन एच पीज उकल तो सेवन 46 वाट ओके एक और इंपोर्टेंट यहां से कुष्चिन आता है डिफाइं वन किलो वाट आर एंड वन किलो वाट एक तो हमें ध्यान रखना है कि जो यह वाली है है यह किसकी योड है यह पावर कार्द है अब चिक है और यह किसका यूनट है य야 किसका यूजिट है फ़ेनल का चिक है चली देखतें क्या है तो इसको आप Stephen एपने तिंद cancellous कि कि आ है कि फ़िच कि है या तुहिंड है फ्री ध्री ठीक है चलिए देखतें क्या है तो इसको आप जानते कि 1 kWh एक्वल किसके है ये 1000W है और ये किसका यूनिट है पावर का यूनिट है अभी 1 kWh क्या है 1 kWh एक एक एलेक्ट्रिक अप्लाइंस है जिसका पावर कितना है 1 kWh और वो ऑपरेट हो रहा है कितने टाइम के लिए 1 kWh के लिए ओपरेट हो रहा है ठीक है तो जो एनरजी का कंजप्शन है उसको क्या बोलते है 1 kWh बोलते हैं फिर से बता रहे हैं क्या एक हमारे पास एलेक्ट्रिक अप्लाइंस है जिसका पावर कितना है 1 kWh है ठीक है और ओप कितने सब्सक्राइब एक थे सब्सक्राइब और यहां से हमने देखा था क्रोस मुल्टिकलर कर सकते हैं वाट इनटु सेंद क्या बनेगा जूल तह यहां पर क्या लग गया है जूल लग्लग गया है ठीकिलेक जूले ठीक आप यह लिख सकते हैं और और भी ज़्यादा वैटर होगा कि अगर हम इसको standard form लिख ले तो 1 kWh कितना होगा इसको 10 से multiply 10 से divide कर लेना है ठीक है तो क्या करेंगे हम जो 10 से multiply किया है वो तो बन गए 10 रस द्वावर 6 और जो 10 से divide किया है वो कितना होगा 3.6 यह standard form में है ठीक है यह वन ठीक है तो आप दोन में difference देख पारें कि जो 1 kWh है वो किसका युट है वो पावर का युट है और यह जो युट है वो एनरजी का युट है वो एनरजी का युट है इस भी टमर्शियल अ इस वाट कमर्शियल युनिट ऑफ एनरजी कमर्शियल युनिट ऑफ एनरजी है आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स फर वोचें